छह मार्च को कक्षा पाँच हिंदी मीडियम वालों का हिंदी का पेपर हो चुका है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको हिंदी मीडियम वाले बच्चों का हिंदी के पेपर का सॉल्यूशन कवर करवा रही हूँ। सभी जगह पेपर अलग अलग आ रहे हैं तो आप अपना पेपर मैच कर लें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपका पेपर यही है कि दूसरा है। मैं ये जो पेपर है शिवपुरी ज़िले से आपको बता रही हूँ। पहला क्वेश्चन है इसमें, बनवीर किसे मारना चाहता था? तो करेक्ट आंसर है आपका उदय सिंह को। ईश्वर चंद्र विद्यासागर का जन्म कहाँ हुआ था? कोलकाता में। झांसी के बाद आज़ाद ने छिपने के लिए अपना नया ठिकाना बनाया। इसका सही जवाब है आपका टीकमगढ़। मिट्टी शब्द का पर्यायवाची के रूप में कौन सा शब्द प्रयोग किया जा सकता है? तो इसमें सही जवाब आएगा आपका मृदा। बारम बारम स्नान करोती, ये आपके संस्कृत खंड में से लिया गया है, तो इसका जवाब आएगा का कहा, कौआ। कौआ बार बार बगुले हंस के समान सफ़ेद होने के लिए स्नान करता है। ये आपकी शॉर्ट कहानी दी हुई है संस्कृत में। क्वेश्चन नंबर छह, आपके अब खाली स्थान है। बीरबल ने घड़ों की देखभाल के लिए किसको रखा था? तो इसमें करेक्ट आंसर होगा खाली स्थान में सेवक, सेवक से कहा था। उदय सिंह के बिस्तर पर चंदन सोया था। सफलता के लिए कठोर परिश्रम करना पड़ता है। खाली स्थान में आपका शब्द आएगा परिश्रम। नित्य व्यायाम करने से शरीर स्वस्थ रहता है। वन का बहुवचन वनों होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, पुष्प की अभिलाषा कविता के रचयिता कौन है? तो इसका सही जवाब है आपका माखनलाल चतुर्वेदी। ये आपके क्वेश्चन नंबर ग्यारह से सोलह तक दो दो अंक के आ रहे हैं। गंगा में स्नान करने से भक्तों को क्या प्राप्त होता है? ये शब्द थोड़े कठिन थे लिखने में। आंसर आपका दो ही शब्द का था। गंगा में स्नान करने से भक्तों को देह शुद्धि और चित्त शुद्धि फल प्राप्त होता है। आपको इस तरह से लिखना, क्या की जगह पे इन दोनों शब्दों को लिखना था। प्रश्न नंबर तेरह, फसल खराब होने पर सरकार किसानों को क्या मदद देती है? तो फसल खराब होने पर सरकार मुआवजा के रूप में या फसल बीमा करा करके मदद करती है। संज्ञा नहीं, सॉरी, सच्चा शब्द का विलोम शब्द लिखिए। सच्चा शब्द दिया हुआ है, थोड़ा मिसप्रिंट टाइप का छपा है ये। तो सच्चा शब्द का विलोम शब्द होगा आपका झूठ। ठा ठठेरे का बना हुआ है ये ठा।
राधा पुस्तक पढ़ती है, वाक्य का काल पहचान कर लिखना है आपको, तो ये वाक्य जो है वो वर्तमान काल का उदाहरण है। सप्ताहे कति वासरः, फिर से ये संस्कृत खंड में से लिया हुआ है, तो आपको उत्तर इस तरह से लिखना था, सप्ताहे सप्त वासरः, यहाँ से क्वेश्चन मार्क आप आंसर में हटा देंगे। आगे के प्रश्न बता देती हूँ मैं आपको कौन कौन से पार्ट से आए हुए थे। ये थोड़े से आपको बड़े लिखने थे, तीन अंक के क्वेश्चन हैं। ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने अंग्रेजी भाषा के अंक कैसे सीखे? तो रास्ते में आते हुए उन्होंने जो रोड के किनारे पत्थर लगे हुए होते हैं उससे सीखे होते हैं। तो ये तीन पार्ट का है आपका। विद्यासागर जी के पिता को नौकरी मिलने के बाद किस बात की कसक थी, ये भी आपका इसी का है। पचमढ़ी किस लिए प्रसिद्ध है, पंद्रह पाठ का क्वेश्चन है। प्रशासन ने राजेंद्र को सम्मानित करने का निर्णय क्यों लिया, ये बाईस पाठ का क्वेश्चन है आपका। अपने जन्मदिन पर मित्र को आमंत्रण देने हेतु पत्र लिखिए, तो इसमें आपको पत्र लिखना था। काल किसे कहते हैं, काल के प्रकार सहित लिखिए। तो इसमें आपको परिभाषा बतानी थी। काल से आशा समय से है और काल के तीन प्रकार होते हैं, भूतकाल, भविष्यकाल और वर्तमान काल। क्वेश्चन नंबर तेईस, आपको कौन सा खेल खेलना पसंद है, वह कैसे खेलते हैं लिखिए। ये पाठ बारह में आया है आपका। हीनता और श्रेष्ठता का संबंध देश की हीनता और श्रेष्ठता से जुड़ा हुआ है, अपने शब्दों में स्पष्ट कीजिए। ये जो क्वेश्चन है आपका चौबीसवां, ये विविध प्रश्नावली तीन में आया हुआ है, जिसमें लिखा है क्वेश्चन भाव स्पष्ट कीजिए। निम्नलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। अगला प्रश्न पच्चीसवां आपको अपठित गद्यांश है, तो पहले अपठित गद्यांश सॉल्व करने से पहले हमें क्वेश्चनों पर निगाह डालनी होती है। इत्र बनाने के लिए पेड़ के किस भाग का प्रयोग करते हैं, पेड़ पौधों से हमें क्या क्या मिलता है, पेड़ों के प्रति हमारा क्या कर्तव्य है, पेड़ों से वातावरण में क्या क्या प्राप्त होता है और हमारे मित्र कौन है। तो इत्र बनाने के लिए पेड़ के किस भाग का प्रयोग होता है, आपको ये ध्यान से पढ़ना था। ये दिया हुआ है पहले प्रश्न का जवाब आपका। इत्र बनाने के लिए किसका प्रयोग होता है, फूल, तो फूलों का प्रयोग करते हैं। पेड़ पौधों से हमें क्या क्या मिलता है, यहाँ पे दिया हुआ है। पेड़ों से कपास, चाय, कॉफी, लकड़ी और रबड़ मिलती है। सीधा सा जवाब यहाँ से यहाँ तक आप लिख देते।
ये सभी कुछ आप इसमें लिख सकते थे। पेड़ों से हमें क्या क्या मिलता है, यहाँ से लिखना शुरू करेंगे आप। आपकी जो मर्जी थी तीन लाइन का आप लिख सकते थे या दो लाइन का लिख सकते। पेड़ों के प्रति हमारा क्या कर्तव्य है, लास्ट में दिया हुआ है, इनकी रक्षा करना हमारा कर्तव्य है। इनकी का मतलब पेड़ों की, तो यहाँ लिखते आप पेड़ों की रक्षा करना हमारा कर्तव्य है। ये तीसरे क्वेश्चन का आंसर है। पेड़ों से वातावरण में क्या क्या होता है? पेड़ों के कारण हमें शुद्ध हवा मिलती है। और हमारे मित्र कौन हैं? तो पेड़ हमारे मित्र हैं, अतः ये हमारे मित्र। ये की जगह पे हमें क्या करना था? पेड़ या वृक्ष। इस तरह से ये आपका जवाब होना था। और आपको सबसे प्यारा देश हमारा शीर्षक पर दस वाक्य लिखने थे, यानी आपको निबंध लिखना था मेरा प्यारा भारत, इस विषय पे आपका ये निबंध होना था। तो उम्मीद करती हूँ आपने ये सभी क्वेश्चनों के आंसर अच्छे से लिख लिए होंगे। आगे के सॉल्यूशन के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। हमारे चैनल पर सभी पेपर के सॉल्यूशन कवर करवाए जाएंगे आपको।